हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, आज हम लोग फिजिक्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। आपको पता चल गया होगा देखकर, थंबनेल में लिखा था जैसा कि न्यूटन के गति के नियम। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका फिजिक्स में। आपके डेली लाइफ में ये नियम लागू होता रहता है, लेकिन आपको नहीं पता। आप जो चलते हो ना, इसे इसे जो चलते हो, न्यूटन का तीसरा नियम लागू होता है वहां पे। मार के ढेला जो आम तुरत हो ना पेड़ से, न्यूटन का उसमें नियम लागू होता है। कंबल को आप लोग पीटते हो ना, साफ हो जाता है, जैसे आप लोग कपड़ा वपड़ा साफ करते हो ना इसे झिटक के, इसमें भी newton ka niyam लागू होता है प्यारे। कैसे, पूरी कहानी समझने के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। आपको आज इस वीडियो से बहुत अच्छी अच्छी जानकारी मिलने वाली है। ओके, तो हम आज न्यूटन के तीनों नियम को पढ़ने वाले हैं, पूरा एकदम इसका पोस्टमार्टम कर डालेंगे। वीडियो के एकदम लास्ट तक बने रहना। देखिए, पहला नियम हम लोग देखते हैं गति का प्रथम नियम। जो न्यूटन साहब ने तीन नियम दिए हैं, जिसमें से हम लोग सबसे पहले देखते हैं गति का प्रथम नियम, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। तो जो न्यूटन का प्रथम नियम है न्यूटन के गति का, वो कहता क्या है, उसका स्टेटमेंट क्या है कि यदि कोई वस्तु स्थिर है, यदि कोई वस्तु स्थिर है तो वह तब तक उसी अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं होता। क्या कहा कि जब तक कोई वस्तु स्थिर है तब तक वह उसी अवस्था में रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं होता। ठीक है, या इस कहीं कहीं ऐसे भी आपको लिखा मिलेगा कि यदि कोई वस्तु स्थिर है तो वह स्थिर रहेगी, यदि गतिमान है तो गतिमान ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं होता। मान लो, देखो ये आपकी कोई वस्तु है, ये स्थिर है, स्थिर है कि नहीं, ऐसे रखी है, स्थिर है, तो यह जब तक स्थिर रहेगी कि जब तक इस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। अब बाह्य बल क्या, जैसे हमने इस पर बाहर से इस वाले हाथ से इस पर बल लगा के इसको उठा लिया, ठीक है, तो जब तक हम इस पर कोई बाह्य बल नहीं लगाएंगे तब तक यह स्थिर ही रहेगी। और यदि ऐसे ये जा रही है, कोई वस्तु जा रही है, जा रही है, तो जब तक हम इस पर कोई बाह्य बल ना लगाएंगे तब तक ये चलती ही रहेगी। मान लो ऐसे ये जा रही है, हमने आके चप्प से पकड़ लिया इसको, अब रुक गई।
तो ये है आपका प्रथम नियम। क्या? कि यदि कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर रहेगी, गतिमान है तो गतिमान रहेगी। कब तक? जब तक हम उस पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं करते हैं। जब तक उस पर कोई बाहर से बल नहीं लगाया जाएगा तब तक जैसी है वैसे वैसे रहे प्यारे। ये है प्रथम नियम। कोई याद करने की जरूरत है? कुछ नहीं यार। जय फिर से सुनो एक बार, यदि कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर रहेगी, गतिमान है तो गतिमान रहेगी, जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं होता है। और इस नियम को आप लोग ये नोट में देखें लिखा है, इस नियम को जो ये न्यूटन साहब का गति का प्रथम नियम है, इस नियम को गैलीलियो का नियम या जड़त्व का नियम भी कहते हैं। ठीक है, तो अगर कोई जड़त्व का नियम पूछे तो इसी को कहते हैं भैया जड़त्व का नियम भी, और गैलीलियो का नियम भी इसी को कहते हैं। ठीक है, तो ये नोट पॉइंट आप लोग को नोट कर लेना है। अब देखो, अब जड़त्व क्या है प्यारे, अब जड़त्व के बारे में समझो। जड़त्व इंग्लिश में बोलते हैं इसको इनर्शिया। क्या बोलते हैं? इनर्शिया। किसी भी वस्तु का वह प्राकृतिक गुण, किसी भी वस्तु का वह प्राकृतिक गुण जो उसकी विराम या गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करे, जड़त्व कहलाता है। ठीक है, क्या कहा मैंने? किसी भी वस्तु का ऐसा प्राकृतिक गुण जो उसकी अवस्था में, वर्तमान अवस्था क्या है, वो गतिमान है या रुकी हुई है, उसका विरोध करे, ऐसा गुण जो उसका विरोध करे उसी को कहते हैं जड़त्व, इनर्शिया बोलते हैं। जैसे मान लो ये स्थिर है तो इस पर हम बाह्य बल लगा रहे हैं, तो ये मान लो भी बहुत हल्का है तो उठ जा रहा है, लेकिन मान लो थोड़ा बहुत भारी सा होता दो चार कुंटल का, तो हम ऐसे उठाते तो ये कुछ ना कुछ विरोध करता, नहीं उठ पाता ना, तो उसी जो वो विरोध कर रहा नहीं उठ पा रहा है उसी को हम कहते हैं क्या? जड़त्व कहते हैं, इनर्शिया बोलते हैं बालक। बताओ क्लियर हुआ? कुछ दिक्कत होनी नहीं चाहिए प्यारे। अब देखो इसके कुछ एग्जाम्पल हमारे उदाहरण हैं, इन अनुप्रयोग बोल सकते हो, जिसको आप लोग समझिए, कंपटीशन में भी पूछ लेता है प्यारे। अब जो मेन चीज है वो आपको यहाँ समझ के रखना है, ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है प्यारे। फर्स्ट इसका एग्जाम्पल देखो कि चलती बस अच-, चलती बस के अचानक से, चलती बस अचानक से रुक जाए तो यात्री का आगे की ओर झुक जाना। बस में कब बहुत बैठे हुए ना बैठे हुए ना बैठे हुए तो बैठ लियो भाई, एक बार बैठ के तो बताओ। वन न्यूटन साहब का प्रथम नियम लागू होता है। देखो कि जब हम चलती हुई बस में बैठे रहते हैं ना, तो जब बस अचानक रुक जाती है, बस जा रही है, अचानक से कोई आगे आ गया, मान लो गाय भैंस कुछ भेड़ सियार भेड़ा कुछ आएगा, ड्राइवर साहब ब्रेक मारिन, तो अचानक से हाथ से सब लोग आगे चले जाते हैं कि नहीं? कभी हुआ है आपके साथ ऐसा कि नहीं? मान लो मोटरसाइकिल से जा रहे हो, आगे कुत्ता आ गया, जब ब्रेक मारो तब आगे की ओर झुक जाते हो कि नहीं? ऐसा क्यों हो रहा है? समझो जड़त्व लागू हो रहा है वहां पे, जड़त्व जड़त्व लागू हो रहा है। कैसे? देखो जब आप पहले मोटरसाइकिल वाला ही एग्जाम्पल ले लो, ये बस वाला भी समझा दे रहा हूँ तुरंत तुरंत। हेलो देखो, जब मोटरसाइकिल से आप जा रहे हो, मोटरसाइकिल क्या है, गतिमान अवस्था में है ना कि रुकी हुई है? रुकी कहाँ है जब जा रहे हो भैया, एक्सीलेटर सौ डेढ़ सौ पे है। तो जब आप जा रहे हो बाइक से, आप बैठे हुए हो, तो आपका शरीर क्या है, उस बाइक के गद्दी से, गद्दी पर रखा हुआ है ना, जो सीट कवर है उस पर बैठे हुए हो, तो वो भी तो गतिमान है, आपका शरीर भी गतिमान है। और जब आपने ब्रेक लगाया, जब आपने बाइक की ब्रेक को मारा, डिस्क ब्रेक, तब क्या हुआ, बाइक तुरंत रुक गई। तो उसी के साथ में आपका जो शरीर का निचला हिस्सा था वो भी क्या हुआ, रुक गया। गतिमान था, तुरंत क्या हुआ, रुक गया। अभी तक क्या था, गतिमान था। तो भैया जब शरीर का निचला हिस्सा रुक गया ब्रेक मारते ही, और देखो शरीर के ऊपर का हिस्सा भी गतिमान था, तो क्या कहता है नियम, ये प्रथम नियम कि ये सॉरी जड़त्व का नियम, वो सब एक ही है, जड़त्व होता है। जड़त्व का गुण ये है कि किसी भी वस्तु का वह प्राकृतिक गुण जो उसकी विराम या गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करे। तो जब आपके शरीर का ऊपर वाला हिस्सा गतिमान था और ब्रेक मारा आपने, तो नीचे वाला हिस्सा तो जड़त्व के कारण क्या हुआ, ऊपर वाला हिस्सा तो जड़त्व के कारण गतिमान ही रहेगा, निचले वाला हिस्सा ब्रेक मारते ही गाड़ी के साथ, बाइक के साथ रुक जाएगा। और जड़त्व के गुण के कारण आपके शरीर के ऊपर वाला हिस्सा जो है गतिमान ही रहेगा, वो गति करता ही रहेगा, इसलिए आप लोग आगे की ओर झुक जाते हैं। ठीक है, इसी तरीके से बस में सिस्टम है कि बस जब चल रही थी तो आपका जो शरीर था सब पूरा गतिमान था, ब्रेक मारते ही आपके शरीर का निचला भाग बस के साथ संपर्क में होने के कारण रुक गया, और जड़त्व के गुण के कारण आपके शरीर के ऊपर का हिस्सा गति, गति की अवस्था में रहने का प्रयास करता है, इसलिए आप लोग आगे की ओर झुक जाते हैं। क्लियर हुआ? अब देखो, पेड़ की शाखाओं से को हिलाने पर फल का टूटकर नीचे गिर जाना। पेड़ की शाखा पर बताओ कब गए हो गाँव में चोरी किया हुआ है ना, आम के पेड़ पर चढ़ के कोई खिलाया उलाया हुआ है कि नहीं? <laughs> देखो, जब आप पेड़ की शाखाओं को हिलाते हैं तो फल टूटकर नीचे गिर जाते हैं, क्यों? देखो, इसका कारण है कि जब आप फल की शाखाओं को हिलाते हैं पेड़ की, तब देखो पहले क्या था, पहले जो फल लगे हुए थे शाखाओं में और शाखाएँ स्थिर अवस्था में थी, लेकिन जब आप लोगों ने शाखाओं को हिलाया पकड़ के ऐसे ऐसे, तब क्या हुआ, जो शाखाएँ थी वो स्थिर अवस्था से गतिमान अवस्था में आ गई, लेकिन जो उसमें फल लगे थे वो, वो तो स्थिर अवस्था में ही रहने का प्रयास करेंगे ना। तो इस जड़त्व के गुण के कारण क्या होगा, वो फल टूटकर नीचे गिर जाएँगे, और नीचे गिर जाएँगे, आकर्षण बल है, गुरुत्व, गुरुत्वाकर्षण बल है, उसके कारण वो नीचे गिर जाएँगे। तो इस तरीके से पेड़ की शाखाओं को हिलाने पर फल टूटकर नीचे गिर जाते हैं। अब देखो, गद्दे पर डंडे मारने से उसमें से धूल के कण निकलना। गद्दे पर जब डंडे मारो, डंडे मारो तब धूल के कण उड़ते हुए दिखाई देते हैं कि नहीं? ऐसा क्यों होता है? देखो प्यारे, गद पहले क्या था गद्दा, पहले क्या था गद्दा, पहले स्थिर अवस्था में था, लेकिन जब आपने उस पर डंडे से प्रहार करना शुरू किया तब क्या हुआ, गद्दा में गति आ गई, थोड़ी बहुत गति करेगी, लेकिन जो उसमें धूल के कण लगे थे वो पहले क्या थे, गद्दे के साथ स्थिर अवस्था में थे, लेकिन अब गद्दा गति की अवस्था में आ गया और जड़त्व के गुण के कारण वो क्या, जो धूल के कण हैं वो उसी अवस्था में रुके रहने का प्रयास करेंगे, जिसके कारण एक दूसरे से अलग हो जाएंगे और तुरंत धूल के कण सारे उड़ते हुए चले जाएंगे बादल में बहुत दूर, और गद्दा आपका लकालक साफ एकदम नया फ्रेश पीस हो जाएगा। ठीक है, चलो, तो ये आपका न्यूटन का जो गति का प्रथम नियम था, ये पूरा उसका स्टेटमेंट था, इसके कुछ अनुप्रयोग भी थे। ठीक है, तो इसका आप लोग अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, नोट करना चाहते हैं तो मैं साइड हो जा रहा हूँ, आप लोग इसको नोट कर लेना। फिर इसके सेकेंड लॉ को पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन हाँ, एक पॉइंट और यहाँ से सुन लीजिए कि जो आपका गति का प्रथम नियम है ना, यहाँ से हमें बल की परिभाषा मिलती है। एक बार एक आपसे कोई पूछ सकता है कि न्यूटन के जो गति का प्रथम नियम है उससे हमें ये बताइए कि बल का सूत्र मिलता है या परिभाषा, तो आप लोग का एक लाइन में जवाब होगा कि गति के प्रथम नियम से हमें बल की परिभाषा मिलती है। ठीक है, ये आप लोग लाइन कहीं नोट कर लीजिए या खोपड़िया में अपने सेव कर लीजिए। तो इसका आप लोग पहले स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम सेकेंड लॉ पर आते हैं। ले लिया? चलिए, चलो प्यारे, अब हम बात करते हैं गति का द्वितीय नियम, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। थोड़ा इसमें समझना है आपको, यहाँ से एक बहुत प्यारा सा फार्मूला आपको मिलता है एफ बराबर एम ए का। फार्मूला आता कैसे है पूरी जानकारी आपको मिलेगी। देखिए, जो इनका दूसरा नियम है वो कहता है, उसका स्टेटमेंट आपका ये सामने लिखा हुआ है कि किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। ज्यादातर टीचर डायरेक्ट बोल ऐसे रटा देते हैं, शिक्षक लोग, महान शिक्षक लोग कहते हैं भैया प्यारे रट लो रट लो। जो हम कई स्कूल में तो ऐसे देखे हैं, सर क्या कहते हैं, जो भैया रंगीन रंगीन अक्षर दिखाते हैं ना, कर रट लो। लेकिन प्यारे आप पढ़ रहे हो मोहित सर से, आपको मैं ये पूरे इसके जो कुछ इसमें इंपॉर्टेंट शब्द यूज हुए हैं ना, महत्वपूर्ण शब्द, उनके बारे में पहले आपको समझाऊंगा, फिर पूरा कॉन्सेप्ट आपका खुद का खुद क्लियर हो जाएगा। समझना बस थोड़ा सा टाइम दीजिए प्यारे। अब इसमें आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द दिख रहा है, क्या? संवेग। अब संवेग आपको पता होना चाहिए, संवेग क्या है। अब जब संवेग ही नहीं पता है प्यारे, तब दूसरा नियम पढ़ी के करबो का।
का करबो, कौन डिग्री लेके का करबो, तू ही बताओ। तो संवेग क्या होता है प्यारे? किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। ये बात आप लोगों ने सुनी होगी गलती से कहीं पे। क्या संवेग क्या होता है? संवेग को हम लोग P से प्रदर्शित करते हैं और संवेग की परिभाषा है किसी वस्तु के द्रव्यमान, द्रव्यमान को हम लोग m से रिप्रेजेंट करते हैं, द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। ठीक है, तो ये फार्मूला आप लोग को पता है, P बराबर mv, संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग। अब संवेग क्लियर हो गया, लेकिन यहाँ पर संवेग की बात नहीं की गई है, यहाँ संवेग में परिवर्तन की दर की बात की गई है। क्या बात की गई है? संवेग में परिवर्तन की दर। तो आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरा समझना है, संवेग में परिवर्तन की दर, इतने शब्दों को आपको समझना है। तो प्यारे देखो, इसके लिए मैं आपको एग्जाम्पल लेकर समझा रहा हूं। मान लो आपके पास एक ये बॉल है m द्रव्यमान की, जिसका शुरुआत में इसका मान लो वेग u है, ठीक है, और t समय के पश्चात, t समय के पश्चात ये आपका यम द्रव्यमान ही रहेगा, लेकिन इसका वेग v हो जाता है। ठीक है, तो इसके संवेग की अगर बात करें तो क्या होगा, मान लो ये P1 जो है क्या होगा, पहले द्रव्यमान गुणे वेग होता है, संवेग बराबर क्या, द्रव्यमान गुणे वेग। तो द्रव्यमान किसका कितना है, यम, और इसका वेग u है, तो u हो जाएगा। और द्रव्यमान बदलेगा तो नहीं प्यारे, वेग तो बदलता है, द्रव्यमान नहीं बदलेगा। मान लो आप जा रहे हो, आप 50 किलो के हो, पल्सर से जा रहे हो, जब 50 की स्पीड में थे तो 50 किलो के थे, और जब 100 की स्पीड में पहुंच जाएंगे तो क्या 100 किलो के हो जाएंगे यार? ऐसा कैसे संभव है? वेग बदलता है, द्रव्यमान नहीं बदलता दोस्तों। तो द्रव्यमान फिक्स रहेगा, यहाँ यम यहाँ भी यम, वेग आपका बदल जाएगा। प्रारंभ में u था, अब v हो गया। ठीक है, तो अगर P2 की बात करें, दूसरा द्रव्यमान, दूसरा ये यम ही रहेगा द्रव्यमान, लेकिन वेग इसका क्या हो जा रहा है, v हो जा रहा है। ठीक है, ये संवेग के बारे में आपको पता है। अब संवेग में परिवर्तन हमें निकालना है, संवेग में परिवर्तन। तो एक बात हमेशा याद रखना, जब तक जिंदा रहना तब तक याद रखना क्या, कि जब कभी भी आपको परिवर्तन निकालना होगा किसी भी चीज में, तो आप करेंगे क्या, अंतिम में से प्रारंभ वाले को माइनस कर देंगे। ठीक है, क्या करेंगे, अंतिम वाले में से प्रारंभ को माइनस कर देंगे। तो देखो अंतिम क्या है इसका, अंतिम वेग v हो जा रहा है, पहले कितना u था। तो अगर हम संवेग में परिवर्तन की बात करें तो कैसे निकालेंगे, संवेग में परिवर्तन को हमें अगर निकालना है तो हमें P2 minus P1 करना है। संवेग में परिवर्तन को निकालने के लिए क्या करेंगे, P2 minus P1।
लेकिन परिवर्तन के साथ में एक शब्द और जुड़ा है, दर। और जब कभी भी किसी भी चीज की दर निकालनी रहेगी तो हम हमेशा टी से उसमें डिवाइड कर देंगे। टी क्या होता है? समय। समय का भाग करने को ही कहते हैं दर। किसी भी चीज का आपको निकालना है दर, आप लोग समय से करेंगे उसमें भाग। जैसे आप लोग त्वरण सुने हैं, एसेलरेशन क्या होता है? वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। क्या कहते हैं? त्वरण। वेग में परिवर्तन हो रहा है समय के सापेक्ष, ठीक है, तो वेग में समय का भाग करते ही हमें त्वरण मिल जाता है। ओके, आगे अभी काम लगेगा इसका, जो अभी बोला हूं इसका काम लगने वाला है। तो अगर हम संवेग में परिवर्तन की बात करें, संवेग, संवेग में परिवर्तन की दर, तो ये क्या होगा? तो पहले देखो संवेग में परिवर्तन कैसे निकलेगा, P2 two minus P one करने पर, P2 minus P one. अब दर शब्द है तो इसका मतलब हमें क्या, समय से भाग देना है, तो T से भाग दे दो। अब ये क्या मिला, P2 minus P one upon T। इसको क्या कहोगे आप लोग? इसको आप लोग कहोगे संवेग में परिवर्तन की दर, ठीक है। इसको और अगर अच्छे से लिखना चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो, दिस इंप्लाइज P2 क्या है, M V minus P one क्या है, एम यू, एम यू, ठीक है, अपॉन में टी। इतने को बोल दो संवेग में परिवर्तन, ठीक है। अब हम आते हैं अपने जो सेकंड नियम था स्टेटमेंट, उसके सहारे हम क्या करते हैं, F बराबर एम ए को निकालने की कोशिश करते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर, मतलब ये चीज, ये जो आया है ना, ये इसकी बात की गई है, उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है उस पर आरोपित बल के। अब देखो हम क्या करते हैं, हम मान ले रहे हैं, माना बल क्या है, यफ है, तो यफ जो है ये समानुपाती है, ये समानुपाती का चिन्ह होता है, समानुपाती होता है किसके, संवेग में परिवर्तन की दर के। तो संवेग में परिवर्तन की दर क्या निकला, ये निकला है ना, तो मतलब ये M V minus M U upon T, इसके ये समानुपाती होता है। अब यहां से ध्यान दो, यफ, अब यहाँ से ऊपर कुछ कॉमन आ रहा है, यम को कॉमन ले लो तो बचेगा क्या, v माइनस यू अपॉन में टी, ठीक है। अब यहाँ से ध्यान दो, यफ प्रोपोर्शनल यम। अब ये v माइनस यू अपॉन टी क्या है, v क्या है और u क्या है, आप इसी को बता दो बस। V देखो हमने क्या लिया था, वेग है ना, u भी क्या है, वेग है। V था प्रारंभ, u था आपका प्रारंभ में वेग और v था अंतिम वेग। तो अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, इसको क्या कहते हैं, वेग में परिवर्तन। और वेग में परिवर्तन किसके सापेक्ष हो रहा है, t के सापेक्ष। और आप ये बताओ कि त्वरण की परिभाषा क्या होती है, वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। तो वेग में परिवर्तन हो रहा है, दर देखो समय से भाग हो रहा है, तो वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। यहां से हम क्या कह सकते हैं कि v माइनस यू अपॉन टी को हम क्या बोल सकते हैं कि ये त्वरण है। तो इसलिए हम इसको a लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और हम लोग जानते हैं, एक बात और जानते हैं कि जब कभी भी ये समानुपाती का चिन्ह हटता है तो एक नियतांक आता है, एक कांस्टेंट आता है। तो हम मान ले रहे हैं यहाँ पे हमें एक कांस्टेंट के मिला, यह बराबर एम में, ये सूत्र आपका आ चुका है, ठीक है। अब अगर इसमें हम क्या करें, के बराबर एक ले लें, के बराबर, के बराबर एक रखने पर, तो जब हम के बराबर एक रख देंगे तब हमें क्या मिल जाएगा यहाँ से, एफ बराबर यम, के की जगह वन, वन का इसमें पूरे यम ए में मल्टीप्लाई होगा तो वो यम ए ही बने रहेगा भैया, तो एम ए। और ये है आपका दूसरा नियम, गति का दूसरा नियम। ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, बहुत काम लागत है प्यारे। यह बराबर यम में कैसे आया पूरी कहानी आपको मैंने समझा दी, ठीक है। तो इसका भी अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो आप ले सकते हो। फिर बहुत ही छोटा, ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट का टाइम और लगेगा तीसरे नियम को समझने में। बहुत आसान है, बहुत अच्छा नियम है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट पहले लो, फिर हम आते हैं तीसरे नियम पर। ले लिया भैया स्क्रीनशॉट। चलिए अब तीसरे नियम की बात करते हैं। गति का तीसरा नियम बहुत ही प्यारा नियम है, बहुत ही प्यारा नियम है, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुरंत कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या है सिस्टम, प्रत्येक क्रिया के बराबर, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। इस बल का परिमाण पहले वाले बल के बराबर परंतु दिशा विपरीत होती है। इसको ऐसे समझो, तीसरा नियम कहता है कि अगर हम किसी वस्तु पर कोई बल लगाते हैं, ठीक है, मान लो हम इस व्हाइट बोर्ड पर कुछ बल लगा रहे हैं, तो ये व्हाइट बोर्ड भी हमारी तरफ उतना ही बल लगाएगा, ठीक है। अब हम इस दिशा में लगा रहे हैं, वो इस दिशा में लगाएगा, दिशा विपरीत होगी। यही है तीसरा नियम। प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, ये है तीसरा नियम, ठीक है। अगर हम किसी वस्तु पर कोई बल लगाते हैं तो वो वस्तु भी हमारी ओर उतना ही बल लगाएगी, बस दिक्कत क्या है कि दिशा विपरीत होगी, इसको कहते हैं तीसरा नियम, ठीक है। तो इसको हम कह सकते हैं F A B equal to minus F B A. इसका मतलब ऐसे इसको समझो, मान लो ये कोई एम द्रव्यमान की कोई वस्तु है और ये भी कोई एम द्रव्यमान की वस्तु है, ठीक है। ये कोई वस्तु ए है, ये बी है, ठीक है। अब मान लो कि यहाँ पर कोई ए वस्तु जो है वो बी पर, ए वस्तु बी पर बल लगा रही है, तो उसको हम कहेंगे एफ ए बी। इसका एफ ए बी का मतलब वस्तु ए द्वारा वस्तु बी पर बल लग रहा है, और टोटल कितना एफ ए बी हम कहेंगे इसको। और इसके वस्तु बी द्वारा अगर वस्तु ए पर बल लग रहा है तो उसको हम कहेंगे एफ बी ए, ठीक है। मतलब कि वस्तु बी द्वारा वस्तु ए पर बल लग रहा है। तो देखो दोनों वस्तुओं पर बराबर बल लगेगा, बस क्या होगा, दिशा उनकी विपरीत होगी। तो F A B equal to minus F B A, इसका मतलब कि वस्तु ए द्वारा वस्तु बी पर लगाया गया बल वस्तु बी द्वारा वस्तु ए पर लगाए गए बल के बराबर है। और जो ये माइनस लगा है ये केवल इसको बताता है, किसको, कि दिशा विपरीत है। बस माइनस यहाँ बता रहा है कि दिशा विपरीत है, बल दोनों पर बराबर लग रहा है, ठीक है। अब इसके कुछ उपयोग हैं, उसके अनुप्रयोग उदाहरण समझ लो क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग चौंक जाओगे सुन के। देखो, जब हम पृथ्वी पर अपने पैरों से बल लगाते हैं तो पृथ्वी भी उतने ही परिमाण का बल विपरीत दिशा में लगाती है जिसके कारण हम चलते हैं। तो जो हम चल रहे हैं जमीन पर, न्यूटन साहब का तीसरा नियम लागू होता है। जब हम चलते हैं तो अपने पैरों द्वारा कुछ बल लगाते हैं ना पृथ्वी पर, तो वो पृथ्वी भी, तो वो पृथ्वी भी हमारे पैरों पर उतना ही बल लगाती है, विपरीत दिशा में लगाती है, जिसके कारण हम आसानी से चल सकते हैं, ठीक है। दूसरा समझो, नाव में पतवार से, पतवार जानते हो, अ, इसका बढ़िया आपको मैं बता रहा हूँ तरीका। आप लोगों ने नदिया के पार पिक्चर देखी है कि नहीं देखी है? अगर देखी होगी तो देखना उसमें जो प्रेमी है ना, नाव से जाता है अपनी महबूबा से मिलने, तो नाव से जो ऐसे ऐसे खेता है ना, लकड़ी का रहता है बड़ा सा, उसी को पतवार कहते हैं। आज देखना नदिया के पार मूवी। आप लोग तो नई बॉलीवुड और साउथ वाली मूवी देखते हैं, वो 1990 वाली कहाँ मूवी देखेंगे।
देखो तो नाव में पतवार से बल लगाकर हम पानी को पीछे की ओर धकेलते हैं। ये नाव है मान लो, ये पतवार मान लो, मान लो यार, मानने में क्या जाता है। जब हम ऐसे ऐसे पानी को पीछे की ओर धकेलते हैं ना, तो वो पानी क्या करता है, पानी क्या करता है, हमें आगे की ओर धकेलता है। जितना बल हम उस पीछे की ओर लगाएंगे, पानी उतना ही बल आगे की ओर लगाएगा, जिसके कारण नाव आगे झप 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 चलती रहती है। ठीक है, तो अब तीसरा समझो, तीसरा इसका एग्जाम्पल है, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगता है। चलाए हो नहीं, फायरिंग वायरिंग किए हो कभी कि नहीं किए हो? जो बंदूक चलाते हैं पूछना कि जब बंदूक से गोली मारते हैं ढिसुम ढिसुम, फ्री फायर चलाते हो ना, खेलते हो, मोबाइल झटका मारती है नहीं मारती? नहीं मारती, हाँ वो नहीं मारेगी। देखो जब वो असली वाली बंदूक चलाओगे ना तो पीछे की ओर थोड़ा सा झटका लगता है चलाने पर। देखो क्या होता है, जब बारूद उसमें फैलता है ना तो गोली जो रहती है उस पर धक्का लगता है, जिससे क्या होता है बारूद फैल जाता है और गोली पर धक्का लग से लगता है और गोली निकल जाती है बाहर। वेग बहुत ज़्यादा होता है तो उस पर आगे की ओर बल लगा, जिसके कारण देखो वहाँ न्यूटन साहब का तीसरा नियम कि अगर उस पर आगे की ओर बल लग रहा है तो उतना ही बल पीछे की ओर लगेगा। ठीक है, तो इस कारण से हमें झटका लगता है प्यारे। तो इस तरीके से आपका ये तीसरा नियम भी कंप्लीट हुआ। तो ये थे आपके टोटल न्यूटन साहब के तीन नियम। तीनों को मैंने बहुत ही अंदर घुसकर एक एक पॉइंट आप लोग को पढ़ाया है। आज से पहले शायद इस तरीके से आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा। तो मैं साइड हो रहा हूँ, इसका भी आप लोग अगर लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें प्यारे। ले लिया, चलिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे होगा क्या कि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू। हंसते रहो भैया, खेलते रहो, मौज करते रहो, और नदिया के पार वाली मूवी देख लेना।